Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूं मधुमिता। आज मैंने और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। आज मैं घर में बना रही हूँ ये पोटैटो चिप्स, जो बच्चे बड़े सबके पसंद होता है। और मैंने आज जो चिप्स बना रही हूँ वो इतना परफेक्ट बनेगा। सब लोग सोचते हैं जब हम लोग चिप्स बनाते हैं उसका कलर अच्छे से नहीं आता, मतलब थोड़ा सा रेड रेड हो जाता है। लेकिन आज मैंने जो चिप्स बना रही हूँ बिल्कुल परफेक्ट कलर और उतना ही क्रिस्पी बनेगा। दो टाइप का मैंने चिप्स बना के दिखाऊंगी, मतलब पोटैटो चिप्स बना के दिखाऊंगी, परफेक्ट कलर और परफेक्ट टेस्ट के साथ, और उतना ही क्रिस्पी बनेगा, मतलब दुकान जैसा बनेगा। और ये पोटैटो चिप्स एक बार घर में बनाएंगे तो और दुकान से ख़रीदेंगे नहीं, इतना बढ़िया सा रेसिपी। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने के बाद पसंद आया तो ज़रूर एक स्माइली कमेंट कीजिए। चलो फिर ये परफेक्ट रेसिपी शुरू करते हैं। ये वाला चिप्स बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो आलू लिया, मतलब ये जो नए सीजन का आलू मिलता है ना ठंडी के टाइम, वो मैंने दो आलू लिया मीडियम साइज का। ये जो मैंने चिप्स बना रही हूँ, ये मैं जो दिखा रही हूँ, ये नॉर्मल जो चिप्स होता है वो वाला चिप्स, मतलब डिजाइन वाला नहीं है। आलू को बहुत बढ़िया सा छील लेते हैं। ये देखिए, साफ छीलना भी बहुत ज़रूरी है। अब देखिए मैंने किस तरह की इस आलू को ग्रेट कर रही हूँ। ये देखिए, इस तरह की ग्रेटर की हेल्प से बहुत बढ़िया सा परफेक्ट ये चिप्स निकाल के आएगा। ये वाला जो आलू का चिप्स निकाल रही, ये नॉर्मल चिप्स के लिए। ये देखिए, ज़्यादा पतला भी नहीं है, ज़्यादा मोटा भी नहीं। आप चाहे तो नाइफ की हेल्प से भी काट सकते हैं, लेकिन इसमें बहुत ही परफेक्ट होगा। अब तुरंत उस आलू को मैंने पानी में डाल देती हूँ। इस चिप्स बनाने का खास टिप्स ये है, पानी मतलब आलू को बहुत बढ़िया सा दो तीन बार अच्छे से धोना है। जितना बढ़िया सा धोएंगे उतना ही ये चिप्स का कलर आएगा। अब मैंने इसको चिप्स को निकाल लेती हूँ। दो तीन बार मैंने धो लिया, अब चिप्स को निकाल लेती हूँ। अब मैंने इस पोटैटो स्लाइस को एक कॉटन के कपड़े के ऊपर रखते हुए एक एक करके जितना मैंने काट के रखी हूँ, एक कॉटन के कपड़े के ऊपर बढ़िया सा फैला देती हूँ, ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है पूरा सूख जाएगा। और इसीलिए कॉटन का कपड़ा ही यूज कीजिए, ताकि बहुत आसानी से इसका पानी निकल के आएगा। आप चाहे तो पूरा एक साथ भी, भी मोड़ के अच्छी तरह से सूखा सकते हो, क्योंकि इसका मतलब ये जो चिप्स है अच्छी तरह से सुखाना नहीं है, जस्ट इसका जो पानी है, एक्स्ट्रा पानी है वो बढ़िया सा इसको निकालना है। तो इसीलिए धूप में नहीं डालोगे फिर चलेगा, लेकिन इस तरह की कॉटन का कपड़े के ऊपर रख के ऊपर मैंने इसके ऊपर और थोड़ा सा ढक देती हूँ, ताकि देखिए मैंने किस तरह की कर रही हूँ। ये देखिए, इस तरह की इसको दबा के पूरा पानी इसका निकाल लेते हैं। ये देखिए, मैं दिखाती हूँ, बढ़िया सा इसका पानी निकल के आ गया। ये देखिए, ये पोटैटो चिप्स को मतलब ड्राई नहीं करना है कि धूप में सिखाना है, जस्ट इसका पानी अच्छी तरह से सोख लेना है। ये देखिए, अभी ये वाला चिप्स जो है कितना बढ़िया सा मतलब कलर अभी भी थोड़ा सा भी काला नहीं आया, क्योंकि मैंने तुरंत इस चिप्स को पानी में डाली थी। ये देखिए कलर कितना परफेक्ट है।
ये देखिए ड्राई भी हो गया मतलब ये रेडी है तलने के लिए। लेकिन मैंने अभी बाद में फ्राई करूँगी, तब तक मैंने दूसरा वाला जो डिजाइन वाला आलू का चिप्स है वो भी रेडी कर लेती हूँ। यहाँ पे देखिए ऐसे ही दो आलू लिया मीडियम साइज़ का, उसको भी बहुत बढ़िया सा छील लेती हूँ। आलू का कलर भी देखिए कितना मस्त है मतलब नया वाला जो कच्चा आलू होता है वो वाला आलू। इसके देखिए मैंने इस तरह के गेटर की हेल्प से, ये देखिए इस तरह के मैंने दबा रही हूँ, इसका जो डिजाइन है इस तरह के आएगा। ये देखिए ये भी बहुत ही आसानी से मस्त ये चिप्स निकल के आ रही है। ये देखिए पूरा काट लिया, ये भी ज़्यादा मोटा भी नहीं है, ज़्यादा पतला भी नहीं है। इस वाला आलू को भी तुरंत मैंने पानी में डाल दिया और बहुत बढ़िया सा दो तीन बार मतलब तीन चार बार होगा तो बहुत बढ़िया सा अच्छे से धोना है ताकि इसका जो अंदर स्टार्च रहता है पूरा निकाल लेना है, ऐसा फिर आलू काला पड़ जाएगा। अब मैंने इस चिप्स को भी निकाल लेती हूँ ये झारी वाली थाली में, ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी वो भी निकाल के आ जाएगा। इस चिप्स बनाने के लिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा वेस्ट होता है, लेकिन अगर अच्छा इसका रिजल्ट लाना है तो ज़रूर आलू को बहुत बढ़िया सा तीन चार बार अच्छे से धोना है। इस चिप्स को भी मैंने उसी तरह के कॉटन का कपड़े के ऊपर रख देती हूँ। मैंने जैसे पहले वाला चिप्स दिया था उसी तरह के कॉटन के कपड़े के ऊपर रख देती हूँ। और एक बात है, धूप में इस चिप्स को बिल्कुल सुखाना नहीं है, जस्ट कॉटन के कपड़े में रखिए और इसको अच्छी तरह से इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो बहुत बढ़िया सा इसको निकालना है। ये देखिए मैंने पूरा एक साथ में डाल दिया। अब मैंने इसी तरह की इसके ऊपर डाल देती हूँ दूसरा कपड़े और अच्छी तरह से इसका पानी निकाल लेती हूँ। अगर ये स्लाइस में थोड़ी सी भी पानी रह जाएगा तो चिप्स उतना कुरकुरा नहीं बनेगा, मतलब क्रिस्पी नहीं बनेगा। ये देखिए अच्छी तरह से पानी सूख लिया, ये भी बहुत परफेक्ट हो गया। ये देखिए ये भी चिप्स डालने के लिए रेडी है। कितना मस्त इसका भी कलर है ये, मतलब अच्छी तरह से आलू को धोया। ये देखिए कलर कितना बढ़िया सा परफेक्ट आया है। आप ये वाला जो डिजाइन वाला चिप्स है ये भी अभी देखिए मतलब फ्राई करने के लिए रेडी है। अब देखिए मैंने ये दो तरह की चिप्स रेडी हो गया। अब इसको फ्राई करके दिखाती हूँ। तेल मैंने पहले गर्म करने के लिए रख दिया हूँ और तेल का जो टेम्परेचर है मीडियम है, ना ज़्यादा हाई और स्लो भी नहीं है, मतलब मीडियम फ्लेम में इस पोटैटो चिप्स को मैंने फ्राई करूँगी। बिल्कुल लो फ्लेम में इस चिप्स को फ्राई नहीं करना है, उसमें क्या होगा ये जो चिप्स है बहुत ही ऑयली हो जाएगा, क्रिस्पी तो बनेगा लेकिन बहुत ही ऑयली हो जाएगा, तो इसीलिए मीडियम हीट में इस चिप्स को फ्राई करना है। और इसके ऊपर थोड़ा सा ये देखिए इस तरह की थोड़ा सा हिलाते रहना ताकि ऊपर नीचे दोनों तरफ अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाएगा। अगर एक साइड होने के लिए रख देंगे तो दूसरा तरफ बिल्कुल ही कच्चा रह जाएगा, तो इसीलिए थोड़ा सा इसको हिलाते रहना इसी तरह के और पलटाते रहना ताकि दोनों तरफ अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा। ये चिप्स फ्राई करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि ज़्यादा ये मोटा वाला नहीं है, पतला वाला चिप्स है तो तुरंत ही फ्राई हो जाएगा। लेकिन इसको कंटिन्यू इसी तरह की हिलाते रहना ताकि परफेक्ट दोनों तरफ बहुत ही बढ़िया सा क्रिस्पी हो जाएगा। इसको धीरे धीरे कलर भी चेंज हो जाएगा।
ये देखिए मैं पलटा रही हूँ और धीरे धीरे इसको फ्राई कर रही हूँ। रियली ये वाला जो चिप्स बनेगा दुकान से भी परफेक्ट है, क्योंकि हम लोग इस चिप्स तलने में बहुत ही अच्छा मतलब घर का फ्रेश ऑयल भी यूज़ कर रही हूँ, आलू भी बहुत बढ़िया सा परफेक्ट है। ये देखिए कितना मस्त इसका कलर आई है और बहुत ही क्रिस्पी बनी है। मैंने इसी तरह की पूरा चिप्स फ्राई कर लिया और ये चिप्स फ्राई करने में रियली ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब मैंने दिखाती हूँ, ये देखिए कितना परफेक्ट और कितना ही क्रिस्पी बनी है। देख लिया ना। अब थोड़ा सा ऊपर मैंने नमक छिड़का देती हूँ ताकि नॉर्मल जो फ्लेवर होता है आलू का चिप्स का, वही नमक वाला मैंने, आप चाहे तो दूसरा फ्लेवर भी डाल सकते, लेकिन मैंने इसी वाला चिप्स बना लिया। कितना परफेक्ट कलर, उतना बढ़िया सा क्रिस्पी बनी है। मैं तोड़ के भी दिखाती हूँ कि कितना क्रिस्पी बनी है। ये देखिए कितना क्रिस्पी बनी है, रियली बहुत ही परफेक्ट कलर और बहुत बढ़िया सा ये नॉर्मल पोटैटो चिप्स बन गया। अब मैंने दूसरा वाला जो डिजाइन वाला पोटैटो चिप्स है वो भी फ्राई करके दिखाती हूँ, इसीलिए मैंने उसी कढ़ाई में डाल देती हूँ ये वाला चिप्स। एक साथ में पूरा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। एक साथ में डालेंगे तो ये बीच में बीच में कच्चा रह जाएगा। तो आपका कढ़ाई में जितना स्पेस है उतना ही डालिए। इसका भी जो कलर है रियली बहुत ही परफेक्ट आएगा। और इसी तरह की मतलब जो नॉर्मल वाला चिप्स है उससे भी ये वाला चिप्स परफेक्ट और बढ़िया सा बनेगा। मतलब दुकान का जो पैकेट वाला चिप्स होता है ना, उससे भी परफेक्ट बनेगा। आप लोग भी घर पे ट्राई कीजिए, इसी तरह की बहुत बढ़िया सा परफेक्ट घर का बना हुआ चिप्स बनेगा। ये देखिए धीरे धीरे कलर भी चेंज हो रहा है और बिल्कुल थोड़ी सी भी कालापन नहीं है। ये देखिए कितना मस्त इसका कलर है ये इस चिप्स का, और बनाने में भी ज़्यादा टाइम नहीं है। इसी तरह के मैंने पूरा चिप्स फ्राई कर लेती हूँ। और एक बात ध्यान दिलवा देती हूँ, गैस का हीट मीडियम रख के फ्राई करेंगे तो ये परफेक्ट क्रिस्पी होगा। बहुत कम हीट में फ्राई करेंगे तो ज़्यादा ऑयली भी हो जाएगा और ज़्यादा हीट में फ्राई करेंगे तो ये जल जाएगा, मतलब कलर इतना बढ़िया सा नहीं आएगा। ये देखिए कितना मस्त, रियली बहुत ही सबको पसंद आएगा। आप लोग घर पे रियली बनाइए। ये देखिए कितना मस्त और कलरफुल ये घर में बन गया पोटैटो चिप्स। आप चाहे तो इस चिप्स के साथ आपका जो मनपसंद फ्लेवर होता है मसाला डाल के भी खा सकते हैं। मैंने दूसरा कुछ मसाला आज नहीं डाली, थोड़ा सा नमक डाल के मैंने इसको बना रही हूँ। आप चाहे तो पुदीना का फ्लेवर, ऐसे टमाटर फ्लेवर, टमाटर पाउडर डाल के भी बना सकते हैं। मैं तोड़ के भी दिखाती हूँ कि कितना क्रिस्पी बनी है। कलर तो आप लोगों को देख के पता लग रहा है कि कितना परफेक्ट कलर आया है। अब देखिए मैंने तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए रियली बहुत ही मस्त और इसका परफेक्ट क्रिस्पी हुआ। और भी एक तोड़ के दिखाती हूँ, हर चिप्स परफेक्ट और क्रिस्पी बनी है। सो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मेरे न्यू रेसिपी देखने के लिए।